को साम्राज्य को ख़त्म करने के लिए चाहिए कि इनको हर जगह से धुतकारा जाए, निकाला जाए, तभी इनका खात्मा हो सकता है। इनको खुद भी समझ में आए कि जीवन किस तरह से जिया जाता है। अब बताइए, इतनी बड़ी घटना करने के बाद बहन जी अगर उन्हें अपने पार्टी में रखती हैं तो क्या बात है। उनको पार्टी से निष्कासित भी किया जाए, मैं यही मांग कर रही हूँ उनसे। इनको पार्टी से निकाला जाए, इन्हें समाज से निकाला जाए, इनका निष्कासित किया जाए, चाहे जैसे कि करे, इनका खात्मा ज़रूरी है।
बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने कहा है कि वो अतीक और उसके परिवार के किसी भी शख्स को टिकट नहीं देंगे। बात करने के लिए हमारे साथ उमेश पाल जी की पत्नी जया जी हैं। जया जी, मायावती ने कहा है कि वो किसी को भी अतीक और उसके परिवार को टिकट नहीं देंगे। मेयर के चुनाव में ये था कि Shaista Parveen को टिकट दिया जा सकता है।
पहले तो मैं बहन जी का धन्यवाद करती हूँ तहे दिल से, जो उन्होंने आज निर्णय लिया है, बहुत अच्छा किया कि माफियाओं की औरतों को बढ़ावा मिल रहा था कि अगर अगर आप टिकट दे देती तो माफियाओं की औरतों को बढ़ावा मिलता और साथ में ये अपना फिर से वर्चस्व फिर से करते, फिर कहीं हत्या गुंडा और रेकिंग वाली ये सब करते। इस आपने बहुत अच्छा किया। लेकिन मैं एक दोबारा एक चीज़ और कहना चाहूँगी कि इन्हें पार्टी से भी निकाला जाए, कम से कम इनकी सदस्यता ख़त्म होने सदस्यता ख़त्म होने से ये होगा कि वो पूरा उनका जो अस्तित्व रहेगा वो ख़त्म होगा।
उन्होंने कहा है कि जब उनकी गिरफ्तारी होगी, पुलिस जब जांच पूरा कर लेगी, अगर उनको लगता है कि ये दोषी हैं तो कार्रवाई करेंगी पार्टी के, तो अभी मुझे लगता है कि वक्त लग जाएगा इसमें।
फ़िलहाल तो ये माफिया की और औरतें हैं, माफिया तो भाई जान ही रही हैं, बहन जी जान जान ही रही हैं कि ऐसा नहीं है कि नहीं जान रही हैं। साबरमती में Atique Ahmed मशहूर है वो भी इतना, और रायबरेली से जो है बरेली जे हाँ सॉरी बरेली जेल से जो है अशरफ है।
बरेली जेल से अशरफ है। जी जी जी।
अब ये सब तो इन सब के बारे में जानकारी ही है। और जब उनकी बीवी पचास हज़ार की इनामी भी हो गई हैं और इनके पार्टी से, इनके घर से किसी भी सदस्य को पा, पार्टी में लेने से, टिकट देने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ये जो है फ़िलहाल हत्यारे हैं और हत्या करके आज लूटपाट करके इस तरह से बने हुए अपना साम्राज्य कायम किए हुए। तो इनको साम्राज्य को ख़त्म करने के लिए चाहिए कि इनको हर जगह से धुतकारा जाए, निकाला जाए, तभी इनका खात्मा हो सकता है। इनको खुद भी समझ में आए कि जीवन किस तरह से जिया जाता है। किसी को संतुष्ट जीना जी, जीने देना चाहिए, ना कि उसकी निर्मम हत्या करना। जिस तरह से मेरे आज मेरे हस्बैंड की इन्होंने हत्या करवाई अपने बेटे के द्वारा, आज सरेआम आ करके मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, बिलख रहे हैं, बाप बाप को पूछ रहे हैं कि मेरे पापा कहाँ हैं। वो सिर्फ छोटा बच्चा जान रहा है, कह रहा है कि पापा मम्मी हॉस्पिटल में लेके गए हैं। अब बताइए, इतनी बड़ी घटना करने के बाद बहन जी अगर उन्हें अपने पार्टी में रखती हैं तो क्या बात है। उनको पार्टी से निष्कासित भी किया जाए, मैं यही मांग कर रही हूँ उनसे।
इस घटना के बाद जो उमेश पाल जी की हत्या हुई थी, उसके बाद ये जानकारी मिली, जो इन्फॉर्मेशन मिल रही है कि Shaista Parveen की भूमिका बड़ी थी, उन्होंने पूरी प्लानिंग को अंजाम दिया, शूटर्स को पैसे पहुंचाए, उनको असलहे दिए। तो नहीं लगता कि ये भले अतीक और अशरफ जेल में हो, लेकिन ज़मीन पर वो काम कर रही थी इस शूट काउंट शूट कांड को शूट आउट कांड को अंजाम देने के लिए।
बिल्कुल, देखिए हस्बैंड, मैंने आपसे फिर से दोबारा दोहरा रही हूँ कि हस्बैंड वहाँ पे हैं, साबरमती जेल में है और बरेली जेल में अशरफ है।
अशरफ है।
इन्होंने अपना चक्रव्यूह अंजाम दिया, तो चक्रव्यूह अंजाम देने का तरीका जो है अपनी बीवी को हैंडल किया। बीवी जो है इतनी समझदार, बड़ी पावरफुल लेडी है भैया, क्या कहे कि कहाँ कहाँ नकाब लेकर के छुप जाती हैं, समझ में नहीं आ रहा कि कौन कोने में छुप गई है, पहली चीज़ तो।
हम्म।
और इतना इतना उन्होंने षड्यंत्र रचा कि बताइए मेरे घर के पास ही लेकर रैकिंग करवा रही हैं, अपने लड़के को मरवाने के लिए भेज रही, कितनी बड़ी महानता, महान औरत है कि आज हमने समझ में आया कि हम लोग औरतें हैं, हम लोग अपने बच्चों को पढ़ना की पढ़ने की शिक्षा देते हैं कि अच्छे नागरिक बनो, ना कि गुंडा मवाली बनो। इस तरह से जैसा उन्होंने अपने बच्चे को दिया, शिक्षा दिया है, बहुत बहुत बेहतरीन शिक्षा दिया, ये तो समझ में आ गया। लेकिन इन लोगों का खात्मा होना बहुत ज़रूरी है, मैं ये चाह रही हूँ। इनको पार्टी से निकाला जाए, इन्हें समाज से निकाला जाए, इनका निष्कासित किया जाए, चाहे जैसे कि करे, इनका खात्मा ज़रूरी है।
एक सवाल ये भी है कि जिस तरीके से Shaista Parveen ने पूरे नेटवर्क को संभाला, अब पुलिस उसकी तलाश कर रही है, आपको लगता है कि सीएम ने कहा था संसद में कि मिट्टी मिला देंगे, इंसाफ आप लोग को लग रहा है कि मिल रहा है या जो अभी तक कार्रवाई है उससे आप लोग संतुष्ट हैं क्या?
बाबा जी ने जो सदन में कहा था कि माफियाओं को मिट्टी में मिला देंगे, उन्होंने जो अपने वचन को कहा था वो वाकई कारगर कर रहे हैं, वो पूरा कर रहे हैं, ये मुझे समझ में आ रहा है। शासन प्रशासन लगी हुई है और बताया ना कि ये माफिया आज के पैदा हुए नहीं हैं भाई। आज हम अपने बच्चों को समझाते हैं, ये तो समझदार खुद है, पाँच साल के विधायक भी रह, चार साल के विधायक भी रह चुके, एक साल का सांसद भी रह चुका है और इनके इनकी पर इनके पैसे की कमी भी नहीं है, इनके पावर की भी कमी नहीं है, ये हर चीज़ में पा, पावरफुल है। इनका खात्मा करने के लिए जब हम लोग सब जगह से इसको हटा गिराएंगे, ज़मीन में लाएंगे, तभी इनको समझ में आएगा जीवन की शैली कैसे होती है, साधारण जीवन कैसे होता है। अब ये सब तो पैसे में खेलते हैं, इस वजह से ये जो है जीवन का मोल ही नहीं समझते कि आदमी के ना रहने के बाद क्या होता है। जब उनके घर में ये घटित होगा तब उनको समझ में आएगा कि हाँ जीवन क्या होता है।
हाँ, किसी को ऐसे इस तरह से मारना और उसके बाद ज़िंदगी जीना कितना मुश्किल होता है। एक आखिरी सवाल आपसे है कि तमाम खबरें आई थी, आपकी कोई पॉलिटिकल इच्छा है क्या? आप खुद चुनाव में जाना चाहती हैं, चुनाव लड़ना चाहती हैं क्या?
पहले मैं तो प्रताड़ित हूँ, खुद ही पीड़ित हूँ, प्रताड़ित क्या मैं पीड़ित हूँ, मेरे हस्बैंड ख़त्म हो गए, मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा मैं क्या करूँ। मेरे मेरा जीवन का सहारा सिर्फ एक ही मेरे आदमी थे, अब वो सहारा ही ख़त्म हो गए तो मैं किसके भरोसे जीऊँ। और बाकी बाबा जी पे सब छोड़ा है, बाबा जी जो न्याय देंगे वो बहुत अच्छा देंगे। मैं उन्होंने जो उन्होंने सदन में कहा है उनको वाक्य को पूरा ज़रूर करें, मैं बस वही हम उनसे विनती करती हूँ। उन्हें वो मेरे पिता समान है, जैसा भी करेंगे वो मेरे लिए उचित करेंगे, मैं ये जान रही हूँ बस।
बहुत धन्यवाद मुझसे बात करने। तो ये है जया पाल जी का कहना है कि सीएम ने जो कहा था कि माफियाओं को मिट्टी में मिलाया जाएगा, इनको भरोसा है कि सीएम की इस बात को सच साबित किया जाएगा, जो माफिया अतीक और उसका परिवार है उसे मिट्टी में मिलाया जाएगा, तभी इन्हें सही मायने में इंसाफ मिल पाएगा।